उस समय मेरे अंदर ये कॉन्फिडेंस ही नहीं आया कि शायद ये एग्ज़ाम मेरे से क्लियर हो पाएगा। वो सोशल प्रेशर मेरे ऊपर था। मैं आठ से दस घंटे डेली पढ़ने लगा सेल्फ स्टडी एंड आठ से दस घंटे बहुत सफिशिएंट है इस एग्ज़ाम के लिए। Economy, environment, science and tech ऐसे सब्जेक्ट्स के लिए मैं खाली न्यूज़पेपर और जो मेरे क्लास नोट्स है उन पर निर्भर रहा। मेरा इंटरव्यू बहुत हैवी टॉपिक्स पे चला जा चुका था, माहौल थोड़ा सीरियस हो गया था। उसके बाद मैंने उन्हें बताया कि किशोर कुमार जी का एक गाना है जो मुझे लगता है कि इस इंटरव्यू के एक आधे घंटे के लिए मुझे बहुत ऐप्ट लगा। जब उन्होंने परमिशन दी तो मैंने शेयर किया। नमस्कार, मेरा नाम shubhankar pratyush pathak है। मैंने सिविल सेवा परीक्षा 2021 में ग्यारहवीं रैंक स्थान प्राप्त की है। ये मेरा पहला प्रयास था और मैं चाहता हूँ कि ये जो मेरी एक जर्नी थी UPSC की तैयारी की, उसके थ्रू मैं आपको बताना चाहता हूँ कि मैं कैसे और क्यों इस एग्ज़ाम की तरफ आया। उसके पहले मैं चाहता हूँ कि आप मुझे थोड़ा बेहतर जानें। मैं आपको थोड़ी पीछे लेके जाना चाहता हूँ, अपने बारे में बताना चाहता हूँ, ताकि आप मेरी मानसिकता को समझ पाएँ और मेरी सिचुएशन समझ पाएँ, तो आपको बेहतर समझ आएगा कि मैं किस दौर से गुजरा और मैंने एक्चुअली में क्या किया। मेरे फादर एक सिविल सर्वेंट हैं, 95 बैच के, वो करेंटली दिल्ली में ही पोस्टेड हैं। मेरी मदर हाउसवाइफ हैं, वो एक पोस्ट ग्रेजुएट हैं। मेरा छोटा भाई बिट्स बिट्स पिलानी में इंजीनियरिंग कर रहा है फाइनल ईयर में और वो अमेज़ॉन में अभी इंटर्नशिप कर रहा है। मैं जब अपनी स्कूल में था, नौवीं और दसवीं कक्षा में, तो सोशल साइंसेज सब्जेक्ट मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आते थे। जिस तरीके से हमें पढ़ाया गया था, जिस तरीके से एग्ज़ाम होते थे, वो मुझे एकदम रटने वाले सब्जेक्ट लगते थे और मैं बहुत ज़्यादा उसमें अच्छा परफॉर्म भी नहीं करता था। मेरी मैथमेटिक्स बहुत स्ट्रॉन्ग थी, मुझे बहुत इंटरेस्ट भी था, तो मैं नेचुरली मेरी रुचि उसके तरफ गई। हालांकि मैं सिविल सेवा में हमेशा से इंटरेस्टेड था क्योंकि मेरे फादर एक सिविल सर्वेंट थे, उनका करियर मैंने बहुत करीब से देखा था और मैं चाहता था मैं भी वैसा कुछ काम कर पाऊँ। लेकिन उस समय मेरे अंदर ये कॉन्फिडेंस ही नहीं आया नौवीं और दसवीं कक्षा में ये सब्जेक्ट देख के कि शायद ये एग्ज़ाम मेरे से क्लियर हो पाएगा और अपने मैथमेटिक्स में रुचि के कारण मैं साइंस की तरफ चला गया। मैंने ग्यारहवीं और बारहवीं में आईआईटी की तैयारी की और मैंने बारहवीं के बाद अपना पहला Attempt दिया। मेरा आईआईटी का सिलेक्शन नहीं हुआ। मेरे फादर के बारे में मैं कुछ बताना चाहता हूँ। वो एक बहुत ऑर्डिनरी बैकग्राउंड से आते हैं, उनके घर पे इतने रिसोर्सेज नहीं थे, उसके बावजूद उन्होंने आईआईटी से अपनी तैयारी की। जब मैं ग्यारहवीं और बारहवीं में था, लोगों को लगता था एक आईआईटीएन का बेटा एक आईआईटी ही जाएगा और एक वो सोशल प्रेशर मेरे ऊपर था। उस प्रेशर को के साथ मैंने अपनी ग्यारहवीं और बारहवीं में तैयारी की और शायद कहीं ना कहीं मुझे भी लगता था कि ये बात सही है और मैं आईआईटी चला जाऊँगा, बट ऐसा नहीं हुआ। उस उस दौरान वो मेरे ज़िंदगी का शायद एक साल सबसे महत्वपूर्ण साल था, क्योंकि उस साल मेरे दोस्त अपने कॉलेजेस गए, वहाँ पे उन्होंने अपनी ज़िंदगी की शुरुआत की और मैं कहीं ना कहीं पीछे रह गया। मुझे ऐसा लगा कि मैं ज़िंदगी में एक साल पीछे जा रहा हूँ। उस एक साल मैंने दोबारा तैयारी की। मुझे लगा कि शायद कहीं ना कहीं ये एग्ज़ाम मुझे क्लियर करना चाहिए, क्योंकि इस बार मैंने वो सोशल प्रेशर अपने ऊपर नहीं लिया। मैंने उस साल वो तैयारी की, मैंने फिर से एग्ज़ाम दिया और मेरा एग्ज़ाम क्लियर हुआ। मैं आईआईटी धनबाद गया अपनी इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग करने। वहाँ पे जब मैं अपने कॉलेज में सेकेंड ईयर में था तो मेरे कुछ सीनियर्स ने सिविल सेवा की परीक्षा फिर से क्लियर की।
उस टाइम पे मुझे दोबारा ये एहसास हुआ कि जब लोग मेरे आसपास मेरे ही बैकग्राउंड से ये एग्ज़ाम क्लियर कर रहे हैं तो मैं क्यों नहीं कर सकता हूँ। मेरा जो अपने अंदर का एक सपना था जो कहीं ना कहीं दब गया था, जो मैं एक कदम आगे लेके दो कदम पीछे लेता था, मैंने सोचा एक बार इस पथ की तरफ एक बार चला जाए, कम से कम एक बार पढ़ के तो देखें। थर्ड ईयर में मैंने कुछ एन सी ई आर टी पढ़ने की कोशिश की और मुझे दोबारा कुछ समझ नहीं आया। उस टाइम मुझे लगा कि शायद सही में ये एग्ज़ाम मेरे लिए नहीं बना है। भले ही मैं आईएएस ऑफिसर बनना चाहता हूँ, लेकिन UPSC का एग्ज़ाम शायद मेरे से क्लियर ना हो पाए। तो मैंने दोबारा इंजीनियरिंग की तरफ रुख ली और मैंने सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग करने 2020 में बैंगलोर चला गया। 2020 में लॉकडाउन के बाद उस टाइम मुझे ऐसा लगा कि शायद ये सबसे अच्छा वक्त रहेगा मेरे लिए तैयारी करने के लिए, क्योंकि मेरी जॉब हो गई थी वर्क फ्रॉम होम और मुझे ये पता था कि मुझे अतिरिक्त समय मिलेगा इस एग्ज़ाम की तैयारी करने। और मैंने एक चीज़ और रियलाइज़ की कि बार बार मुझे ये इशारा मिल रहा था कि आप इस एग्ज़ाम की तैयारी करिए। मेरे अंदर भी एक वो गिल्ट थी कि अगर मैं बिना कोशिश के ही हार मान जाऊँगा तो शायद वो एक सपना मेरा हमेशा अधूरा रह जाएगा। मैं ये नहीं चाहता था कि मैं बिना एक Attempt दिए भी इस एग्ज़ाम से दूर भाग जाऊँ, जो कि मैं शायद पहले कर रहा था बार बार। एक मुझे बार बार यूनिवर्स की तरफ से आप कह लें इशारा मिला, मुझे लगा कि ये सबसे सही अपॉर्चुनिटी है। मैंने दोबारा अपनी तैयारी शुरू की। वो एक ऐसा फेज़ था जब मैंने डिसाइड किया कि अब मुझे सही में एक आईएएस ऑफिसर बनना है। शायद मैं अपनी तैयारी उस समय सबसे ज़्यादा फोकस तरीके से करनी मैंने शुरू की। मैंने एक ऑनलाइन कोचिंग शुरू स्टार्ट की। जैसे मैंने आपको बताया, मैंने काफ़ी बार खुद से पढ़ने की कोशिश की, मुझे चीज़ें नहीं समझ में आई और क्योंकि मैं फाइनेंशियली सिक्योर्ड बैकग्राउंड से था तो मैंने एक कोचिंग में अपना दाखिला कराया और वहाँ से मैंने अपनी तैयारी शुरू की। शुरू के छः महीने, जब अगस्त से लेके फरवरी 2021 तक जब मैं जॉब के साथ अपनी तैयारी करता था तो मेरा शेड्यूल बहुत हेक्टिक था। मैं दिन में आठ से दस घंटे जॉब करता था लैपटॉप पे और चार से पाँच घंटे की मेरी क्लासेस होती थी कोचिंग में। मैं दिन में पंद्रह घंटे लैपटॉप के सामने रहता था और कहीं ना कहीं उस समय मेरे एक कॉन्फिडेंस भी बढ़ने लगे इन सब्जेक्ट्स के प्रति कि अब मैं, मुझे लग रहा था कि अब मैं ये एग्ज़ाम मेरे से क्लियर हो जाएगा। मुझे सेल्फ स्टडी का मौका नहीं मिल पा रहा था। तो मैंने डिसाइड किया कि अब मैं अपनी जॉब छोड़ दूँगा और अपनी पूरी एनर्जी इस एग्ज़ाम की तरफ लगा दूँगा। ये जब मैंने एग्ज़ाम की तैयारी एक बार फिर से शुरू की, मैंने जून 2020 में शुरू की और प्रीलिम्स होने वाला था जून 2021। मेरे पास मात्र एक साल का समय था। उस एक साल के समय में मेरे पास शुरू में जॉब के टाइम इतना वो वक्त भी नहीं था कि मैं मोटी मोटी किताबें पढ़ पाऊँ। इसलिए मैंने डिसाइड किया कि मैं बहुत कम चीज़ें पढ़ूँगा, बट उसमें इतने बार पढ़ूँगा कि एग्ज़ाम में वो चीज़ें मुझे एटलीस्ट याद रहें, तो जो मैंने एटलीस्ट नहीं पढ़ा है उसको लेके मैं इतना वरीड नहीं था। जब मैंने जॉब छोड़ दी और मेरे पास आठ से दस घंटे और फ्री हो गए दिन के, तब ये मेरा दायित्व था कि वो आठ से दस घंटे मैं अपनी पढ़ाई में लगाऊँ। तो मैं आठ से दस घंटे डेली पढ़ने लगा सेल्फ स्टडी। एंड उस टाइम पे जब एग्ज़ाम पास आ गया तो वो बीच बीच में बारह से चौदह घंटे भी हो जाते थे, बट आठ से दस घंटे बहुत सफिशिएंट है इस एग्ज़ाम के लिए, जो कि मैंने फरवरी के बाद की।
अगर मैं आपको अपना दिनचर्या बताऊँ तो मैं सुबह उठता था, मैं एक घंटा पेपर पढ़ता था, एक करंट अफेयर की मैगज़ीन जो मैं पढ़ता था उसको मैं रिवाइज़ करता था आधा घंटा, और उसके बाद मैं अपनी पढ़ाई शुरू कर देता था। मैं अपने दिन को दो हिस्सों में बांट देता था, एक जीएस के लिए और एक ऑप्शनल के लिए, क्योंकि मेरा ऑप्शनल मैथमेटिक्स था। जैसे मैंने आपको बताया, मेरी बहुत इंटरेस्ट भी थी मैथ्स में, और मैथ्स का कोई जीएस से लेना देना नहीं होता है, तो उसकी अलग से तैयारी करनी पड़ती है। तो मैंने अपने दिन को दो भागों में डिवाइड किया और एक भाग में मैं मैथ्स पढ़ता था, एक में मैं जीएस पढ़ता था। ये तो मेरी तैयारी का दिनचर्या हो गया, लेकिन जो मैं पढ़ता था, मैं क्या पढ़ता था, मैं वो किताबों के बारे में आपको बताना चाहता हूँ। जैसे मैंने बताया, मेरे पास ज़्यादा समय था नहीं, और जब मैंने जॉब भी छोड़ी फरवरी में, तब भी एग्ज़ाम जून नहीं था, तो वापस मेरे पास किताबें पढ़ने का टाइम नहीं था। तो मैंने बहुत बेसिक किताबें जो हर कोई पढ़ता है, मैंने सिर्फ वही रेफ़र की। पॉलिटी के लिए लक्ष्मीकांत जी की किताब, एंशंट इंडिया के लिए जो पुरानी एन सी आर टी है मिस्टर आर एस शर्मा की, ज्योग्राफी के लिए ग्यारहवीं और बारहवीं की एन सी आर टी, हिस्ट्री के लिए स्पेक्ट्रम, और economy, environment, science and tech ऐसे सब्जेक्ट्स के लिए मैं खाली न्यूज़पेपर और जो मेरे क्लास नोट्स है उन पर निर्भर रहा। मैं कोई दूसरे किताबें इन सब्जेक्ट्स के लिए नहीं पढ़ा है। फॉर एग्जाम्पल, लोग एक किताब है शंकर IAS की जो पढ़ते हैं एनवायरनमेंट के लिए, वो 400 पन्ने की किताब है। मुझे उस समय लग गया कि ये 400 पन्ने ना मैं ख़त्म पर कर पाऊँगा, अगर कर भी लिया तो शायद मैं रिवाइज़ ना कर पाऊँ। तो मैंने उस किताब को कभी खोला ही नहीं। मैं सिर्फ और सिर्फ जो अपनी क्लास नोट्स हैं उसको मैं पढ़ता चला गया एग्ज़ाम के दिन तक। यही चार पांच किताबें मेरी बेस रही, मेरी क्लास नोट्स, जिनको मैं बार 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 मैंने रिवाइज़ की। मैंने इतनी बार रिवाइज़ कर ली थी कि मुझे पता था किस पन्ने पे मैंने क्या लिखा है और वो कहाँ लिखा है। 10 अक्टूबर 2021 ये था प्रीलिम्स का दिन। प्रीलिम्स का मैं एग्ज़ाम दे के आया और हमें पता था रिज़ल्ट में लगभग एक महीना लग ही जाता है। तो उस एक महीने में मैंने सिर्फ और सिर्फ अपने ऑप्शनल की तैयारी की। उनतीस अक्टूबर ट्वेंटी नाइन्थ दो हज़ार इक्कीस को आया रिज़ल्ट प्रीलिम्स का। उस दौरान तक मैंने सिर्फ और सिर्फ मैथ्स की तैयारी की थी और मैंने अपना पेपर वन पूरा रिवाइज़ कर लिया और मैंने कुछ पी वाई क्यूज़ भी सॉल्व की। ट्वेंटी नाइन्थ को जब रिज़ल्ट आ गया और मुझे पता चला कि मेरा सिलेक्शन हो गया है, मैं मेंस दे सकता हूँ, उसके बाद जो वो दो महीने थे नवंबर और दिसंबर, वहाँ पे मैंने आंसर राइटिंग शुरू की। मैंने सीखा कि आंसर लिखते कैसे हैं, उसमें लिखना क्या होता है। और जैसे एक हमारी आदत होती है स्कूल में कि हमें बताया जाता है आपको जो भी आता है आप सब लिख दीजिए ताकि आपको कुछ तो मार्क्स मिल जाएंगे। यहाँ पे उसका एकदम उल्टा है, आपको एक्स्ट्रा लिखने के कोई नंबर नहीं देता। ये मुझे नवंबर में समझ आ गया था और इस गलती के कारण मेरे पेपर भी नहीं कंप्लीट हो पाते थे। इस दौरान मैंने आंसर राइटिंग के जो छोटे छोटे न्यूएंसेस हैं मैंने वो सीखा और मैंने अपने आंसर राइटिंग स्ट्रॉन्ग की और साथ में फिर मैंने अपने जीएस के सब्जेक्ट की दोबारा तैयारी स्टार्ट की, ऐसे एथिक्स और जो कुछ कुछ सब्जेक्ट्स हैं जो सिर्फ मेंस के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं, मैंने दोबारा उनकी तैयारी की, रिवीजन किया और अपना तैयारी मैंने बहुत स्ट्रॉन्ग किया। आंसर राइटिंग के लिए क्योंकि मुझे ये मैं ज़िंदगी में पहली बार कर रहा था और मैं जानना चाहता था कि एक्चुअली में कैसे UPSC के लिए लिखा जाता है, मैंने एक प्लेटफॉर्म है वरुण जैन सर, जो कि पहले खुद एक कैंडिडेट रह चुके हैं, उन्होंने चार बार मेंस लिखा और दो बार इंटरव्यू दिया। मैंने उनकी सहायता ली। उन्होंने एक प्रोग्राम शुरू किया था जिसमें वो लाइव आंसर राइटिंग लिख करवाते थे और वो एक स्पेसिफाइड टाइम में आपसे आंसर लिखवाते थे। उस दौरान मुझे समझ आया कि वो सात मिनट के अंदर ना मैं कभी आंसर कंप्लीट कर पाता हूँ और जो मेरे दिमाग में कंटेंट है वो मैं लिख नहीं पाता हूँ। तो वो टाइम के अंदर जो उन्होंने मुझसे प्रैक्टिस करवाई, उस चीज़ का मुझे बहुत फ़ायदा मिला। इसके बाद मैं मेंस का परीक्षा, मैंने मेंस की परीक्षा दी जनवरी 2022 में। सात जनवरी को मेंस शुरू हुई थी, सोलह तक एग्ज़ाम चले थे। इस दौरान मैंने मेंस की परीक्षा दी। जनवरी में मेंस के बाद मैंने एक हफ्ते का गैप लिया और उस दौरान फिर मैं सोचने लगा कि अब मैं अपनी तैयारी में क्या क्या चीज़ें इंप्रूव कर सकता हूँ। जैसे कि हमें पता है, किसी को नहीं पता होता कि शायद आपका मेंस में सिलेक्शन हो या ना हो। तो मैंने दोबारा ये सोचा कि जो मेरे मेंस में वीक टॉपिक रह गए हैं उनके ऊपर मैंने दोबारा तैयारी शुरू की ताकि वो मैं स्ट्रॉन्ग कर पाऊँ। जब मैंने UPSC की तैयारी स्टार्ट की थी 2020 में, तब मैंने मन ही मन सोच लिया था कि मैं दो ही Attempt दूंगा, क्योंकि मैं ये नहीं चाहता था कि मैं ज़िंदगी भर एक एग्ज़ाम देता रहूँ और दोबारा एक जो वो इनसिक्योरिटी है मेरे दिमाग में कि मैं अपने दोस्तों के पीछे रह जाऊँगा, लोग मेरे आगे चले जाएंगे, ये कहीं ना कहीं मेरे अंदर आने लगी थी। तो मैंने दो Attempt ही सोच रखे थे, इसलिए मैंने सोचा कि अब अगले Attempt के लिए जो मेरा फाइनल Attempt होता, मैं अपनी जो भी कमियां हैं उनको मैं सुधार सकूँ। तो वो मैंने करनी शुरू की। मार्च में रिज़ल्ट आया, सत्रह मार्च को मेंस का, और मेरा मेंस का सिलेक्शन हो गया था। इसके पश्चात मैंने अपने इंटरव्यू की तैयारी शुरू की। बाईस मार्च को UPSC ने अपना शेड्यूल निकाल दिया था और मेरे दूसरे दिन ही इंटरव्यू थी, छः अप्रैल 2022 को। चौदह दिन के अंदर मेरा इंटरव्यू था और उस इंटरव्यू के लिए मुझे बहुत सी चीज़ें पढ़नी थी। वो चौदह दिन मैंने अपने आप को बहुत गहराई से परखा, मैंने अपने बारे में बहुत अच्छे से जाना, मेरी क्या कमियां हैं, मेरे क्या स्ट्रेंथ्स हैं, मेरे पिताजी के बैकग्राउंड के बारे में, मेरे घर के बैकग्राउंड के बारे में, मेरी होम डिस्ट्रिक्ट, मेरा होम स्टेट, जहाँ जहाँ मैं रहा हूँ, मेरे कॉलेज के बारे में, मैंने सब पे नोट्स बनाए और फिर मैंने मॉक इंटरव्यूज़ दिए। मैंने फाइनल जो UPSC interview है उसके पहले मैंने पाँच मॉक इंटरव्यूज़ दिए एंड उसके बाद मैं इंटरव्यू देने चला गया। छः अप्रैल 2022 मेरी ज़िंदगी का एक बहुत महत्वपूर्ण दिन। उस दिन था मेरा UPSC का इंटरव्यू, मेरा मेरा पहला प्रयास और मेरा पहला इंटरव्यू। मैं इंटरव्यू देने गया, हर कोई नर्वस रहता है उस दिन, लेकिन मुझे एक चीज़ पता थी जो मुझे हर टॉपर और हर इंसान जो इस फेज़ के थ्रू जाता है वो ये बताता है कि इंटरव्यू आपके नॉलेज का एग्ज़ाम नहीं है, इंटरव्यू आपके व्यक्तित्व का एग्ज़ाम। मैं जब उस इंटरव्यू में गया तो मैं नर्वस था और मैं इस चीज़ को छुपाना नहीं चाहता था कि मैं नर्वस हूँ, क्योंकि हर कोई नर्वस होता है और ये एक बहुत नेचुरल चीज़ है, आपकी ज़िंदगी का बहुत बड़ा दिन भी है। लेकिन मैं कॉन्फिडेंट भी था अपने तैयारी को लेके, अपने बारे में लेके, और एक ऑनेस्टी के साथ मैं उस इंटरव्यू देने गया। जब मैं इंटरव्यू में बैठा तो जो मेरी चेयरमैन मैम थी उन्होंने सबसे पहले सवाल ही ये पूछा कि आप एक अच्छी नौकरी कर रहे थे, आप UPSC क्यों आना चाहते हैं, आप एक IAS ऑफिसर क्यों बनना चाहते हैं। और मैंने उसका कोई बहुत बड़ा आंसर नहीं दिया, मैंने एक सीधा सा आंसर दिया जो मेरी सच्चाई थी कि मैं, मेरे पिताजी के थ्रू मैं इंस्पायर हुआ था और इसके पहले मेरी कभी हिम्मत नहीं हुई थी कि मैं इस एग्ज़ाम की तैयारी कर पाऊँ।
अब मुझे जाके जो हिम्मत मिली है उसके वजह से मैं यहाँ हूँ और मैं चाहता हूँ कि मैं अपना सपना पूरा करूँ। मैंने पूरी इंटरव्यू बहुत सच्चाई से दी, जो चीज़ें मुझे आती थी वो मैंने बताई। मेरे इंटरव्यू में सवाल बहुत ओपिनियन बेस्ड थे, रिजर्वेशन पे सवाल थे, बिहार पे सवाल थे, बिहार के लॉ एंड ऑर्डर पे, बिहार में इन्वेस्टमेंट क्यों नहीं आता है, मेरे हॉबीज़ के कुछ सवाल थे जैसे कि फोर्ड इंडिया क्यों छोड़ के चली गई। इन सवालों के जवाब मैंने बहुत उन तरीके से दिए जितना मुझे आता था। मैंने कुछ ऐसा बोलने की कोशिश नहीं की जिससे वो इम्प्रेस हो जाएं। मैंने वो बोलने की कोशिश की जो मुझे पता थी। बीच बीच में उन्होंने भी मुझे कुछ हिंट्स दिए, उनको भी मैंने पकड़ के उनको आंसर किया। लास्ट में क्योंकि मेरा इंटरव्यू बहुत हैवी टॉपिक्स पे चला जा चुका था, माहौल थोड़ा सीरियस हो गया था, तो मैंने उस माहौल को लाइट करने के लिए मैम से परमिशन लिया कि मैं कुछ शेयर करना चाहूँगा। तो उन्होंने मुझे परमिशन दिया। उसके बाद मैंने उन्हें बताया कि किशोर कुमार जी का एक गाना है जो मुझे लगता है कि इस इंटरव्यू के एक आधे घंटे के लिए मुझे बहुत ऐप्ट लगा। जब उन्होंने परमिशन दी तो मैंने शेयर किया कि आज उनसे पहली मुलाकात होगी, फिर आमने सामने बात होगी, फिर होगा क्या, क्या पता क्या खबर। ये सुन के बोर्ड मेंबर काफ़ी खुश हुए और थोड़े हंसे भी एंड माहौल लाइट हुआ एंड मैं वहाँ से चला गया। मैंने अपनी इंटरव्यू एक पॉजिटिव नोट पे ख़त्म की। मेरा पूरा इंटरव्यू बहुत हैवी टॉपिक्स पे चला, Indo Indo China, India Pakistan, reservation, ऐसे टॉपिक्स पे बात हुई, बहुत गहराई में बात हुई एंड इसलिए मैं चाहता था कि मैं एक लाइट मूड पे एंड करूँ। ये एक वो चीज़ आप कह सकते हैं जिसको लोग बोलते हैं ऑन द स्पॉट थिंकिंग, कि आप वहाँ पे अपना काम, अपना प्रेजेंस ऑफ माइंड उनको कैसे दिखाते हैं, आप नर्वस नहीं होते हैं और आप जो आपको लगता है वो आप उनको ट्रू सेंस में बताते हैं। मैं अपनी पूरी इंटरव्यू बहुत सच्चाई और ईमानदारी के साथ दे के आया और उसका फल भी मुझे मिला। इंटरव्यू देने के बाद मैंने वापस एक दो दिन का गैप लिया और उसके बाद मैंने फिर अगले साल प्रीलिम्स की तैयारी शुरू कर दी। जैसा मैंने दोबारा बोला, किसी को नहीं पता कि आपका रिज़ल्ट क्या आएगा इस एग्ज़ाम में, और ये मेरा दूसरा Attempt, मेरा आखिरी Attempt भी होता, तो मैं चाहता था कि मैं फिर से अच्छे से दूँ, तो मैंने दोबारा प्रीलिम्स की तैयारी शुरू की। इसी दौरान रिज़ल्ट आया। तीस मई को जब रिज़ल्ट आया तो मुझे बिल्कुल उम्मीद नहीं थी कि मेरा रिज़ल्ट ऐसा आने वाला है। मेरे भाई ने जब रिज़ल्ट का वो पीडीएफ खोला तो आखिरी पेज से हमें उम्मीद थी, हमने देखना शुरू किया और जब उसने एक एक करके मेरा रोल नंबर डाला तो बहुत तेज़ी से पन्ने ऊपर चले गए। जब वो पन्ने बहुत तेज़ी से ऊपर गए तो कहीं ना कहीं हमें ऐसा लगा कि शायद रिज़ल्ट नहीं आएगा, बट जब रिज़ल्ट पहले ही पन्ने पे था तो मुझे खुद यकीन नहीं हुआ। वो एक घंटे मेरी ज़िंदगी कैसे बीते मुझे खुद नहीं पता। मैं खाली फ़ोन पे थैंक यू बोल रहा था, किसको बोल रहा था मुझे भी नहीं पता। मैं इतना लॉस था, मैं इतना एक्साइटेड था, मैं इतना बहुत एक ऐसी फीलिंग थी जिसको मैं शायद बयां भी नहीं कर पाऊँ। ये एक ऐसी कहानी थी कि एक दसवीं का छात्र जो हमेशा से एक सिविल सर्वेंट बनना चाहता था, जो कॉलेज में भी एक सिविल सर्वेंट बनना चाहता था, कॉलेज के बाद भी हिम्मत नहीं जुटा पा रहा था, उसने एक Attempt में, एक प्रयास में एक ऐसा एग्ज़ाम क्वालिफाई किया जिसके लिए लोग कहते हैं आपको सालों सालों तैयारी करनी पड़ती है।
लोग कहते हैं कि ये एग्ज़ाम बहुत मुश्किल है, ये एग्ज़ाम मुश्किल है। मैं आपको ये नहीं बोल सकता एग्ज़ाम मुश्किल नहीं है, बट अगर आप सही एटीट्यूड से इस एग्ज़ाम की तैयारी करें, सही चीज़ें पढ़ें, एक मेंटल बैलेंस अपना बना के रखें। जाते जाते मैं आपसे एक चीज़ शेयर करना चाहता हूँ कि इस एग्ज़ाम में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है पढ़ाई करना। At the end of the day ये एक एकेडमिक एग्ज़ाम ही है, ये एक कोई ऐसा एग्ज़ाम नहीं है जिसमें आप बहुत ज़्यादा लक को फैक्टर मानें या आपको लगे कि आप कोचिंग कर लेंगे तो ही आपकी एग्ज़ाम क्लियर होगी, या आपको लगे कि आपके पास कुछ संसाधन नहीं है तो आपसे होगा ही नहीं। ये एक ऐसा एग्ज़ाम है जिसमें आपको अपनी तैयारी खुद के हिसाब से करनी पड़ेगी, लेकिन अगर आपका तरीका सही है, आपके पास वो बेसिक मटेरियल है जितना लोगों को लगता है इस एग्ज़ाम की तैयारी में, अगर आप सही राह पे हैं, अगर आपके पास गाइडेंस सही है, तो आप बहुत आराम से इस एग्ज़ाम क्लियर कर सकते हैं। और आपको ये दूसरी चीज़ों से इतना फ़र्क नहीं पड़ेगा क्योंकि ये चीज़ें सारी सेकेंडरी हैं, आपकी मेहनत सबसे ऊपर है। धन्यवाद।